नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सर्दियों के एक खुबसूरत फूल प्रेम्रोज के क्यार के बारे में बताऊंगी यह जो पौधा है इसे मैंने नर्सरी से पर्चेस किया था आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और यह पौधा लगाना चाहिए और इसकी जो स्वाइल होती है वो स्वाइल ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें पानी बिल्कूल न ठैरे वेल डेंट स्वाइल होनी चाहिए और इसे आप 6 से 12 इंच के गंबले में लगा सकते हैं और इसे मैंने 6 इंच के छोटे प्लास्टिक पॉट में लगाया चाहिए और इसमें अगर आप आर्गिनिक फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो अच्छा रहता है इसकी हमें रेगुलर प्रूनिंग करती रहने चाहिए इसकी डेड लीप्स को निकाल देना चाहिए और जो फ्लार जो स्पेंट हो चुके हैं उन्हें भी हमें हमेशा हटाती रहना चाहिए और यह मेरे क्रिसेंथिमम जो फुल ब्लूम पर हैं झाल झाल झाल